मौसम विभाग ने पहले ही इस बार मांसून में अच्छी बरसाथ होने के संकेट दे दिये थे जिसके बाद किसानों ने अपने खेतों में जोर शोर से हुआई का काम सिरुकर दिया था लगातार हो रही बरसाथ ने किसानों के तहरों पर खुशिया ला दी है बतादे किसानों ने इंजनों खेतों में धान की फसल लगाई हुई है और ये बरसाथ किसानों के लिए एक बरदान साबित है रही है बतादे धान की फसल को अधिक पानी की जुरूरत होती है और इस बार हो रही अच्छी बरसात के कारण फसल को पानी देने की किसानों की चिंतार लगभख खतम हो गई है बरसात के कारण किसानों को खेतों में कम मेहनत करनी पड़नी है वही इस बारे में जब किसानों की राए ली गई तो किसान काफी खुश न जड़ाए और खेतों में लगी धान की खसल भी बढ़ती हुई दिखाई दी किसानों का कहना है कि लगातार हो रही बरसात की वज़े से उन्हें खेतों में कम काम करना पड़ रहा है खिलाल तो बहुत अच्छी बरसात हुई है खसल के लिए भी बहुत पैदेमंद है इस बरसात से किसानों को बहुतत फायदा हुए है पानी किसान से उतारना पड़ता है इसके लिए यंगे रस्टा देखना पड़ता है कि पानी को कैसे क्लियर करिए जाए लेकिन अब तक जो बरसाद हुई है उससे किसान बहुत संतूष्ट है। खेतों में प्रयाप्त माता में पानी है जिससे फसल तेजी से बढ़ रही है। किसानों ने इस बरसाद को फसल के लिए फायदे मत बताया। तो वहीं इसके साथ किसानों को ये डरधी सताने लगा है कि अगर अधिक बरसाद हो गई तो उनकी सारी फतर खराब भी हो सकती है। उनका कहना है कि अधिक बरसाद से ये समस्या जाती है कि इस पानी को खेतों में से कहा निकाले। पानी के अधिक बरसाद का पानी के इसमें दान में बहुत लावदायका जी है। वही बरसाद के कारण बिजली के कटों से भी लोगों को रहात मिल रही है। क्योंकि बिजली विभाको शहर में बिजली के कट लगाकर किसानों के ट्यूवल पर बिजली देनी परती थी। हाला के कहीं राज्यों में अधिक बरसाद होने के कारण वहां का जन्जीवन अस्ट व्रेस्ट हुआ है। लेकिन कुछ राज्यों में यह बरसाद घुशेश कर किसानों को काफी साधा पहुचा रही है। लेकिन कुछ पर लेकिन कुछ बरसा होने किसानों कुछ भी दिया हुआ है।